मौसम से जुड़ी जानकारी और live मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर। यूपी में दो दिन तक रहेगा घना कोहरा। मौसम विभाग का 24 जिलों में ऑरेंज और 36 जिलों में येलो अलर्ट। आज इन जिलों में बेमौसम बारिश की संभावना। इसके अलावा पूर्वी और पश्चिमी uttar pradesh के 36 जिलों में घने कोहरे को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर, कानपुर देहात, बाराबंकी, रायबरेली, अमेठी, अयोध्या, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज, जौनपुर, संत रविदास नगर, वाराणसी, मिर्जापुर, चंदौली, आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर, बलिया, सीतापुर, हरदोई, कन्नौज, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, फिरोजाबाद, एटा, हाथरस, अलीगढ़ और मथुरा में घने कोहरे के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। पूर्वानुमान के अलर्ट के अनुसार ऑरेंज अलर्ट में कुहासे के प्रति सावधानी बरतने की आवश्यकता है। मौसम विभाग ने जारी किया है ऑरेंज अलर्ट। जिलों में हल्की बारिश होगी, मंडे से बदलेगा मौसम। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार ओडिशा के समुद्री इलाकों में प्रतिचक्रवात कमजोर पड़ गया है। इसका असर मध्य प्रदेश पर भी दिखाई देगा। फिलहाल बादल छाए हुए हैं और मध्य प्रदेश के 11 जिलों में हल्की बारिश होने की पूरी संभावना है। पिछले दो दिनों में मध्य प्रदेश के 20 से अधिक जिलों में बारिश हो चुकी है। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि सोमवार से मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव देखा जाएगा। मध्य प्रदेश मौसम का पूर्वानुमान। मौसम केंद्र भोपाल के वैज्ञानिकों के अनुसार मध्य प्रदेश के अलीराजपुर, बड़वानी, बुरहानपुर, धार, इंदौर, झाबुआ, खंडवा, खरगोन, नर्मदापुरम, हरदा, बैतूल जिलों में हल्की बारिश होने की संभावना है। चक्रवात के कमजोर पड़ने के कारण मध्य प्रदेश के कई इलाकों में मौसम साफ हो गया है और आज धूप भी निकल ली है, लेकिन जाते हुए बादल कुछ इलाकों में पानी बरसाते हुए जाएंगे। यूपी में लुढ़का पारा गलन के साथ बड़ी ठंड, कोहरे के साथ अब शीतलहर से बढ़ेंगी मुश्किलें। आपको बता दें, पहाड़ों में हुई बर्फबारी की वजह से uttar pradesh के मौसम ने करवट ले ली है। मौसम में तेजी से गिरावट दर्ज की गई है। कई जगहों पर ठंडी हवाओं से न्यूनतम तापमान में काफ़ी कमी आई है। मौसम विभाग की माने तो अगले कुछ दिनों में पारा और भी गिर सकता है। 21 दिसंबर से यूपी के कई इलाकों में शीतलहर चलने की संभावना। उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड शुरू हो गई है। उत्तर भारत के कई राज्यों जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, uttar pradesh में घना कोहरा छाया हुआ है। कोहरे की वजह से सड़क, रेल, हवाई यातायात बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं। कई जगहों पर विजिबिलिटी 100 मीटर या उससे भी कम दर्ज की गई है। साथ ही तापमान में तेजी से गिरावट आई है। आज सुबह कई शहरों में पारा 5 डिग्री के नीचे दर्ज किया गया है। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मंगलवार सुबह कोहरे की मोटी परत से ढका रहा। विमान में चढ़ते समय एक यात्री द्वारा शेयर किए गए वीडियो में हवाई जहाज को घने कोहरे में देखा जा सकता है। वीडियो में दृश्यता केवल कुछ मीटर तक ही दिख रही है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार सुबह साढ़े पाँच बजे दिल्ली के सफदरजंग इलाके में दृश्यता 50 मीटर दर्ज की गई है। सैटेलाइट तस्वीरों में पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तरी राजस्थान और uttar pradesh में घना से लेकर बहुत घना कोहरा देखा गया। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।